प्यारे विद्यार्थियों, आज से हम कमर्शियल law की बुक को कवर कर रहे हैं। कमर्शियल law में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट law है, उस law का नाम है Indian contract law. अठारह सौ बहत्तर में यह बना जब अंग्रेज भारत में आए थे। तो इस कानून के जो नियम हैं आज भी वैसे के वैसे इंडिया के डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स पे लागू होती हैं तथा इस contract में डिफरेंट सेक्शंस हैं, उसमें अलग अलग बातें कही गई हैं। तथा सबसे पहले सेक्शन टू एच में डिफाइन किया गया है contract क्या होता है, डेफिनेशन दी गई है। देखो, कोई भी contract है एक एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट मीन्स समझौता, जिसमें दो पार्टी होती हैं, एक ऑफर देता है, दूसरा एक्सेप्ट कर देता है। मान लो कि मैं मकान बेचना चाहता हूँ, मैं हूँ ए, तो मैं ऑफर देता हूँ। ऑफर किस चीज का? मकान बेचने का। Offer for selling my home. किसको देता हूँ? बी को देता हूँ। तो इस समझौते को हम contract कहेंगे, क्योंकि मैंने ऑफर दिया, बी ने इसको एक्सेप्ट कर लिया। एक्सेप्ट होना आवश्यक है, एक्सेप्टेंस। एक रिटर्न एग्रीमेंट हो गया, रिटर्न contract हो गया। contract इसने भी साइन कर दिए, इसने भी साइन कर दिए। मान लो यह है मकान जो मेरा होम है, यह है चालीस लाख का। मान लो मैंने मकान दे दिया पर मुझे चालीस लाख नहीं मिले, तो मैं कानून का सहारा लूँगा, क्योंकि हम दोनों में लीगल रिलेशनशिप है तथा जिसने ज़बरदस्ती मेरा मकान कब्जे में ले लिया है बी ने, पर मुझे चालीस लाख नहीं दिए, तो मैं कानून की मदद से अपना मकान वापस लेने का हकदार हूँ। तो इस contract को ही हम इस law के अंतर्गत contract कहते हैं।
ठीक, अब आ जाइए आ जाइए elements of contract, section ten में है एलिमेंट्स। देखो, एलिमेंट्स का मतलब होता है जो मैंने डिफाइन किया उसको कुछ एक्सप्लेन कर देना। मीन्स सबसे पहला जो एलिमेंट है वो है ऑफर। सबसे पहले किसी भी contract में ऑफर होना जरूरी है। यदि ऑफर ही नहीं दिया, दूसरे ने जबरदस्ती एक्सेप्टेंस दे दी है दी है और कोई चीज़ अपने कब्जे में ले ली है, तो वो contract नहीं है। ऐसे ही एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, जैसे ऑफर दिया एक्सेप्टेंस होनी चाहिए। तीसरी बात, लीगल रिलेशनशिप बनना चाहिए। लीगल रिलेशनशिप का मतलब ये है कि ऐसा कोई भी contract ना हो जिसमें लीगल रिलेशनशिप ना हो। मान लीजिए मेरा दोस्त ने मुझे से कहा कि वो पाँच सौ रुपये उधारा चाहता है, मैंने नहीं दिए, मैंने पहले कह दिया कि मैं तुमको दूंगा पर बाद में नहीं दिए, तो वो मेरे ऊपर मुकदमा नहीं कर सकता क्योंकि इसमें एक्सेप्टेंस ही नहीं है। दूसरा, यह एक लीगल रिलेशनशिप नहीं है क्योंकि हम दोनों में दोस्ती का रिलेशन है, लीगल रिलेशनशिप नहीं है। दोस्त दोस्त को दे सकता है पर दोस्त दोस्त को नहीं भी दे सकता। ऐसे ही आ, तीसरा है कि कॉम्पिटेंट पार्टीज होनी चाहिए। कॉम्पिटेंट पार्टीज का मतलब क्या है? Competent parties, competent parties parties इसका मतलब है कि उसका जो पार्टी से ऑफर देने वाला और एक्सेप्टेंस देने वाला दिमागी रूप में हेल्थी होने चाहिए, उम्र उनकी ऐसी हो जैसे अठारह साल से ऊपर हो इंडिया में तो वो contract कर सकते हैं, अदरवाइज contract लीगल नहीं होगा। उसके बाद आ जाता है, मैंने कह दिया ऑफर होना चाहिए, एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, लीगल रिलेशनशिप होना चाहिए। चौथी बात कह दी कॉम्पिटेंट पार्टीज होनी चाहिए। पांचवी जो चीज़ है जो इम्पोर्टेंट होती है वो है कि लॉफुल रिटर्न होनी चाहिए। मीन्स अगर ए बी को मकान देता है तो जो उसकी वैल्यू है तो वो कंसिडरेशन ए द्वारा ए ए द्वारा बी से लिया जाना चाहिए रिटर्न। मान लो हम कोई सामान बेचते हैं किसी को तो हमें उतना मिलना चाहिए जितना हमारा हक है, जितना उसकी मार्केट वैल्यू है। अगर बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है तो ये कोई contract नहीं है जो law के द्वारा एक्सेप्ट किया जा सके। मान लो एक पेन की कीमत मैंने चालीस लाख किसी को दिया, ये कोई लीगल contract तो है नहीं। जो रिटर्न है इसकी इसकी कीमत है तीस या पैंतीस रुपये है। उसके बाद आगे आइए, लीगल इसके अलावा फ्री कंसेंट होनी चाहिए, यानी जो एक्सेप्टेंस है फ्री होनी चाहिए। किसी के ऊपर दबाव डालकर उससे एक्सेप्टेंस लेना वो गलत है। अगर मैं किसी को कहूँ या आ, ये ए है बी से कहे या बी ए से कहे कि वो मुझे मकान दे दे, अगर नहीं देगा तो मैं I will shoot you, आपको कत्ल कर दूंगा, ऐसे किसी तरह से या कोई दबाव के ऊपर contract नहीं होना चाहिए। उसके बाद आगे आइए कि जो contract है वो वॉइड ना हो, डिक्लेयर ना हो। मान लो हम देखते हैं कि ड्रग्स के लिए contract होते हैं पर वो वॉइड हैं। कानून कहता है इलीगल काम नहीं होना चाहिए, contract इलीगल नहीं होना चाहिए। मीन्स इलीगल का मतलब ये है कि जो कानून, बहुत सारे कानून हैं तो उसके नियम बने हुए हैं, उसके उससे बाहर नहीं होना चाहिए, कोई गैर कानूनी काम नहीं होना चाहिए। ड्रग्स का बिजनेस करना इलीगल है तो इसका contract भी वॉइड है। इसके अलावा आप आ जाइए कि जो फॉर्मेलिटीज़ हैं किसी contract में विटनेस का रिटर्न होना ज़रूरी है तो वो होनी चाहिए। तो ये एलिमेंट्स हैं। अगले lecture में हम आपको बताएंगे कुछ और इसके provisions. Okay, thank you very much.